लखीमपुर खीरी जिले में दीपावली के पर्व को लेकर कुम्हारों ने मिट्टी के दिए बनाने का कार्य जोरों पर शुरू कर दिया है, लेकिन दियों की खरीदारी न होने से कुम्हारों की हालत दयनीय हो गई है, क्योंकि वही लोग मोमबत्ती व चाइनीज झालरों की ही खरीदारी करते नजर आ रहे हैं। असत्य पर असत्य पर सत्य की जीत व प्रकाश पर्व के नाम से जाना जाने वाला दीपावली पर्व के अब मात्र कुछ ही दिन बचे हुए हैं। कभी दियों की रोशनी से जगमगाने वाला दीपावली का पर्व कुछ सालों से आधुनिकता के साथ चाइनीज झालरों व मोमबत्तियों की चमक दमक में ही नजर आ रहा है। इसी कारण इस बार भी लोग मिट्टी के दियों की खरीदारी नहीं कर रहे हैं। देखा जाए तो एक सरकार लोगों को मिट्टी के दियों के प्रति जागरूक करने की लगातार कोशिश कर रही है, लेकिन फिर भी आधुनिकता के चकाचौंध में मिट्टी के दियों की रोशनी फीकी सी हो गई है। वहीं कुमारों की हालत का जायजा लेने के लिए लखीमपुर खीरी के संवाददाता फारूक हुसैन ने कुमारों से बातचीत की, जिसमें कुमारों ने बताया कि आधुनिकता की चकाचौंध में लोग दीपों के महत्व को भूल गए हैं। उन्होंने बताया कि दीपों से होने वाले प्रकाश का अपना अलग ही महत्व है। उनके द्वारा हर साल की तरह इस बार भी मिट्टी के दीपों के बनाने का कार्य जोरों पर किया जा रहा है। उनका कहना है कि बिक्री हो या ना हो, लेकिन वह अपनी परंपरा व कर्तव्य से पीछे नहीं हटेंगे। लेकिन दियों की बिक्री ना होने और इस महंगाई के दौर से हम लोगों के हालत बहुत ही ज्यादा खराब हो गए हैं। परिवार को चलाना बहुत ही मुश्किल हो रहा है। वहीं कुमारों ने सरकार से मदद की गुहार भी लगाई।
नहीं सर, दिया वगैरह के लिए अपील बहुत बहुत कोशिश की है सरकार के लिए, एक से एक इस्तीफ़ा वो मतलब एप्लीकेशन लगाए मिट्टी के लिए। बहुत मुश्किल से तो मिट्टी लेके आए हैं चुरा धुपा करके। उसके बावजूद दिए मेहनत किया है, दिए बनाए तो भी लेना नहीं पसंद करता है। क्या करें सर जी, यहाँ सुबह काम कर लेते, दिए वगैरह बना लेते, उसके बाद मजदूरी करते हैं। सर पिछली बार तो बिक रहे थे पचास रुपये सैकड़ा, इस बार तो वो भी नहीं लेना चाहते, चालीस में भी नहीं लेना चाहते हैं, ज़बरदस्ती हो तब भी नहीं लेते हैं।
दुकानदारी भाई साहब बिल्कुल नहीं है, ना के बराबर है। जैसे आपके यहाँ पाँच लेना है तो आप तीन ले रहे हो, दो नहीं ले रहे हो। कोई दुकानदारी है नहीं, ना के बराबर दुकानदारी है। दस की चीज़ है, दो में मांगी जा रही है। कोई पहली बात तो दुकानदारी का कोई तरीका है ही नहीं।
दुकानदारी नहीं चल रही भैया। अब सब मोमबत्ती जलाए रह दिया कोई पूछ नहीं रहा है। न मिट्टी मिल रही है, मिट्टी सरकार लोहे नहीं देती। तो बोला ये बच्चा कैसे पाले? अति उम्र हुई गई है सत्तर साल के, कहूँ साठ साल नहीं बना, आठ नौ साल के तक खत्म भए बच्चन की।
लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट।